Hello guys, welcome to my channel maths radiation. Hello students, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं एक्सरसाइज 7.3 और उसका question number वन। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि how many three digits number can be formed by using the digits one to nine if no digits is repeated. कोई भी डिजिट्स जो है वो रिपीट नहीं होना चाहिए और तीन डिजिट के नंबर बनाने हैं using the digits of one to nine. अगर सिंपल लैंग्वेज में मैं पहले आपको ये क्वेश्चन समझाऊं तो बात ये है कि तीन डिजिट का नंबर बनाना है अगर हमें, तो सबसे पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि अगर मेरे पास ये तीन बॉक्स है, समझ लो ऐसे करके, राइट, तो उसमें से ये जो सबसे पहला बॉक्स है वहाँ पे ज़ीरो नहीं आ सकता। ज़ीरो के अलावा कुछ भी चलेगा, because ज़ीरो लगाने से ये दो डिजिट का नंबर बन जाएगा। बट पहली चीज़ ये समझो कि हमारे पास total number of available digit कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ अवेलेबल, जो लिख रहा हूँ ना वो उसी पैटर्न में लिखना होगा आपको, digits are nine. Total number of digit है वन से लेकर के नाइन, मतलब कि नाइन डिजिट अवेलेबल है, उसमें से रिपीटेशन अलाउड नहीं करना है। ये नौ के नौ डिजिट्स जो है वो डिस्टिंक्ट है, ठीक है। तो डिस्टिंक्ट है इसलिए आपको थ्योरम नंबर मतलब वन या टू में से कोई लगाना है, उसमें से रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो उसमें आपको थ्योरम वन लगाना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि as there is no repetition allowed, as there is no repetition allowed, ये एन पी आर से होगा। अगर रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो आपको थियोरम अभी याद नहीं है तो याद करने पड़ेंगे, एन पी आर होता है। तो टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स जो है वो नाइन है, उसमें से हमें अरेंज कितने करने हैं, number of digits to be arranged, number of digits to be arranged is equal to three. Nine में से थ्री करना है तो नाइन पी थ्री ऐसे करना पड़ेगा, है ना। तो देखो ये नाइन फैक्टोरियल हो गया, नीचे ये हो जाएगा nine minus three whole factorial, मतलब कि ये nine factorial upon six factorial, मतलब ये कुल मिलाकर के nine multiply eight multiply seven multiply six factorial upon ये six factorial, six factorial six factorial का कट हो जाएगा, बाकी का जो बचा वो आंसर आपका फाइव ज़ीरो फोर, ये मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। थोड़ा बहुत लिखना पड़ेगा इसमें, तो आपको इसी तरह से इसको करना है हैंडल। चलिए आगे देखते हैं question number two.
थ्योरम के ऊपर ही है, अगर बेसिक थ्योरम मैंने जो पढ़ा है वो अच्छे से पढ़ लिए है तो इसमें तो बहुत अच्छे से आप सब कुछ सॉल्व कर पाओगे। How many four digits number are there with no digits repeated. एक भी डिजिट रिपीट नहीं करने हैं, चार डिजिट के नंबर बनाने हैं, बट यहाँ पे अवेलेबल डिजिट दिया नहीं है, तो हम, हमें पता है कि अवेलेबल डिजिट होते कितने हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं total number of available digit one, sorry zero to nine होगा, बराबर। ज़ीरो टू नाइन के हिसाब से ये टेन डिजिट अवेलेबल है आपके पास। अब इसमें से आपको करना क्या है कि आपको पता है कि चार डिजिट का नंबर अगर बनाना है, चार डिजिट का, तो ये पहला जो डिजिट है वहाँ पे ज़ीरो नहीं चलेगा, बाकी किसी को कोई दिक्कत है नहीं। तो पहले डिजिट्स का जो परम्यूटेशन है उसमें आपको सिर्फ नाइन डिजिट ही ध्यान में लेने हैं, उसके अलावा एक भी डिजिट ध्यान में नहीं लेना है, ठीक है। तो देखो पहले मैं यहाँ पे ये लिख देता हूँ आपको, permutation of, permutation of thousands place. हमें यहाँ पे दो टुकड़े करने पड़ेंगे, पहले परम्यूटेशन ऑफ थाउजेंड्स प्लेस और बाद में इसको। जिसको बीमारी है, जिसको कुछ तकलीफ़ है, उसको पहले सॉल्व करो। तो इसमें ये थाउजेंड्स प्लेस ये बोल रहा है कि भाई मेरी जगह पे है ना आप ज़ीरो नहीं ले सकते, राइट। तो इसका परम्यूटेशन कैसे करोगे? Total number of, total number of available digit, digit for this place. यहाँ पे आपको वन से लेके नाइन में से ही सोचना है, वन से लेके nine is equal to nine. Number of digits to be permuted, number of digits to be arrange या permuted, to be permuted is equal to one. आपको सिर्फ नाइन डिजिट अवेलेबल है, उसमें से एक ही जगह भरनी है, तो उसका परम्यूटेशन क्या हो जाएगा? तो उसका परम्यूटेशन जो है, परम्यूटेशन हो जाएगा इसका नाइन पी वन, ठीक है। रिपीटेशन अलाउड नहीं है इसलिए, तो नाइन पी वन का आंसर नाइन होता है। मैंने याद करो, मैंने हिंट लिखा ही है कि एन पी वन का आंसर क्या होगा, वो एन होगा, है ना। ये अभी थाउजेंड्स प्लेस का हो गया। अब परम्यूटेशन यहाँ पे बाकी का, मतलब बाकी के जो डिजिट्स है उसका permutation of, permutation of remaining digits, Remaining digits मतलब बाकी के तीन डिजिट्स का परम्यूटेशन, उसके लिए अवेलेबल, अवेलेबल डिजिट्स, यहाँ पे भी अवेलेबल डिजिट नाइन ही रहेंगे। रीज़न क्या है कि आपने वन से वन टू लेके नाइन जो डिजिट था उसमें से कोई एक डिजिट यूज़ कर लिया है, यूज़ वन डिजिट यूज्ड, वन से लेके नाइन में से एक डिजिट यूज़ हो जाएगा, तो इसमें से बचेंगे कितने, आठ, और ऊपर से एक जो एक्स्ट्रा ज़ीरो है हमारे पास वो, तो आठ डिजिट ये और एक डिजिट ये, ऐसे करके नाइन डिजिट बचेंगे। क्यों इसमें से जो यूज़ किया है वो हम यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते? हाँ नहीं कर सकते, because उन्होंने बोला है कि रिपीटेशन अलाउड नहीं है, राइट। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी, नहीं आई है तो मैं बता देता हूँ। देखो जैसे वन से लेकर नाइन है उसमें से आपने फाइव यहाँ पे यूज़ कर लिया, फिर ये तीन डिजिट के लिए आपके पास कौन से, मतलब सॉरी यहाँ पे तीन हिस्से जो है उसके लिए आपके पास कौन से डिजिट्स बचने वाले हैं, यहाँ पे जो तीन डिजिट है उसके लिए आपके पास बचेंगे one, sorry zero, one, two, three, four, six, seven, eight, nine. ये देखो कुल मिलाकर के नाइन डिजिट बचेंगे, राइट। उसमें से आपको ये तीन जगह जो है वो भरनी है, राइट। ओके, तो यहाँ पे number of digits to be पर, permuted, number of digits to be permuted is equal to three. तो इसका परम्यूटेशन क्या हो जाएगा, permutation of last three digits ऐसे भी लिख सकते हो आप, नाइन पी थ्री। ये तो हमने अभी किया है थोड़ी देर पहले ही, तो इसको हम कर सकते हैं नाइन फैक्टोरियल अपॉन ये सिक्स फैक्टोरियल हो जाएगा, that is is equal to nothing but five zero four. अब आपको पता है कि आपने काम जो है दो टुकड़ों में किया है, आधा आधा किया है, इनकम्प्लीट काम है। जब इनकम्प्लीट काम हो तो फाइनल जो टोटल परम्यूटेशन होता है उसका मल्टीप्लिकेशन होता है। Total permutation is equal to five zero four multiply three, sorry nine. ये आंसर जो है वो आपके पास आएगा फोर फाइव थ्री सिक्स, राइट। तो आपको ये देखना है कि अगर कभी भी हाफ हाफ काम किया है हमने, मतलब ये हाफ हाफ काम किया ना, पहले सिर्फ थाउजेंड्स प्लेस का किया, बाकी के तीन डिजिट का यहाँ पे किया, तो उनका मल्टीप्लिकेशन होता है। अगर कहीं पे दो टुकड़ों में पूरा काम किया है तो उन दो टुकड़ों का काम जो है उसको ऐड करना होता है, ठीक है। तो आपके पास अवेलेबल डिजिट कितने हो जाएंगे, total four five three six, four digit, four digit number can be formed.
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। थर्ड नंबर का क्वेश्चन हमारे पास ऐसा है कुछ। इसमें ये बोला गया कि how many three digit even number can be form made using the digits of one two three four six seven if no digit is repeated. Repeat नहीं करना है, मतलब इसमें भी थियरम वन लगेगा, राइट। और सारे डिजिट्स जो है वो डिस्टिंक्ट है। तो तीन डिजिट का नंबर बनाना है, उसमें भी इवन नंबर बनाना है। इवन नंबर बनाना है मतलब इसमें तकलीफ़ किसको होगी इवन नंबर के लिए? यूनिट प्लेस को, है ना, क्योंकि यहाँ पे नंबर्स आ सकते हैं ओनली टू फोर सिक्स एट ज़ीरो ऐसे नंबर आ सकते हैं। उसमें से अपने पास अवेलेबल जो है उसमें से आपको चूज़ करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखना है कि permutation of unit place, permutation of unit place total available digits, total available digits. मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, देखो एक तो टू हो जाएगा, फोर हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ये तीन में से होगा। थ्री यहाँ पे ब्रैकेट में आप कर सकते हो टू फोर सिक्स। फिर digits to be permuted, digits to be permuted, कितने डिजिट को आपको परम्यूट करना है इसमें से तीन में से एक ही, क्योंकि आप अभी यूनिट प्लेस की बात कर रहे हो तो एक ही जगह पर नहीं है आपको, राइट। तो उसका परम्यूटेशन क्या हो जाएगा, परम्यूटेशन इसका हो जाएगा three P one that is is equal to three, ठीक है। ये आधा काम किया। अब बाकी के डिजिट्स का permutation, permutation of remaining digits, पहले तो यहाँ पे टोटल अवेलेबल डिजिट्स, तो इसमें से एक हमने यूज़ कर लिया है, टू फोर सिक्स में से एक यूज़ कर लिया, तो यहाँ पे दो बचे हैं, मतलब दो डिजिट वहाँ पे बचेंगे, बाकी ये one three one three and seven, ये तीन, तो टोटल कुल मिलाकर के पाँच अवेलेबल होंगे आपके पास, ठीक है। उसमें से आपको परम्यूट करना कितना करना है, digits to be permuted, digits to be permuted is equal to कितने डिजिट्स को आपको परम्यूट करना है, बचे हैं दो, तो इसके पर इसका परम्यूटेशन क्या हो जाएगा, permutation is equal to five P two, that is is equal to five factorial upon two factorial, that is nothing but five factorial, sorry five multiply four multiply three multiply two factorial upon two factorial, two factorial two factorial cut, five four ज़ा ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी। तो ये जो है वो, अच्छा ये मैंने गलत लिखा है, यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल हो जाएगा ना सब्ट्रैक्ट होकर के, थ्री फैक्टोरियल, तो नीचे थ्री फैक्टोरियल करो तो ये टू भी नहीं आएगा, यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल पे रुकना पड़ेगा, मतलब कि ये थ्री फैक्टोरियल, तो थ्री फैक्टोरियल कट हो जाएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी आंसर आएगा इसका। ठीक है, दो हिस्सों में काम किया है तो फाइनल टोटल परम्यूटेशन आपको जो फाइंड करना है तो मल्टीप्लिकेशन से मिलेगा। Total permutation is equal to twenty multiply three, that is is equal to sixty. तो ऐसे सिक्सटी थ्री डिजिट के नंबर बनेंगे जो अपने को दिए गए हैं, उतने डिजिट्स में से बना पाएंगे अपन। चलो नेक्स्ट फोर, फोर्थ question कैसा है हमारे पास, उसको ध्यान से देखो, बहुत ही ध्यान से समझना है question. Find the number of four digit numbers that can be formed using digits one two three four five if no digits is repeated and how many of this will be even. इसमें से इवन कितने होंगे वो भी बताओ। पहले टोटल बताओ कि कितने बनेंगे, फिर इसमें से इवन कितने होंगे वो बताओ। तो सबसे पहले टोटल के लिए काम करते हैं हम। तो टोटल के लिए तो सीधी बात है कि total number of permuted, total number of digit वो कितने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव। यहाँ पे लिखना है one two three four and five. इसमें से फिर आपको digits to be permuted, digits to be permuted is equal to four, चार डिजिट का नंबर बनाना है, तो total number of permutation, total number of permutation Is equal to क्या करोगे, five P four, that is equal to five factorial upon one factorial is equal to five factorial is equal to one twenty. तो टोटल वन ट्वेंटी डिजिट्स आपको आप बना पाओगे। उसमें से इवन नंबर अब ढूंढना है। तो इवन नंबर के लिए आपको पता है कि इवन नंबर जब भी हम बनाते हैं तो बीमारी होती है लास्ट को, क्योंकि ये जो है वो इवन नंबर से एक्सेप्ट करता है। तो हमारे पास टू और फोर दो ही इवन नंबर है, वो ही एक्सेप्ट करेगा ये, है ना। बाकी के डिजिट को कोई पर, परेशानी नहीं है, बट पहले इन दोनों को जो परेशानी है, इसको जो परेशानी है वो हम वो कर देते हैं। तो यहाँ फिर आपको लिखना पड़ेगा दो हिस्सों में कि फॉर इवन नंबर्स ऐसा लिख दो यहाँ पे इवन नंबर्स। तो यहाँ पे लिखो पहला कि परम्यूटेशन ऑफ, परम्यूटेशन ऑफ कौन सा नंबर है, unit place, unit place, total digits two, यहाँ पे ब्रैकेट में आप लिख सकते हो two and four. Digits to be permuted, digits to be permuted is equal to one, एक ही जगह भरनी है आपको। तो परम्यूटेशन इसका क्या हो जाएगा, परम्यूटेशन इसका हो जाएगा टू पी वन के हिसाब से टू। अब आपको आगे तीन जो डिजिट खाली है उसको भरना है, बस उसके लिए ध्यान रखना कि permutation of remaining digits, permutation of remaining digits, तो वो रिमेनिंग डिजिट्स का परम्यूटेशन लेने के लिए आपको पहले ये देखना है कि टोटल डिजिट्स कितने हैं आपके पास। ये ज़बरदस्त चीज़ है इसमें टोटल डिजिट्स। तो टोटल डिजिट्स आपके पास देखो टू और फोर था ना, उसमें से कोई एक यूज़ हुआ होगा ऊपर, तो यहाँ से एक बचेगा और बाकी के वन थ्री फाइव है, तो तीन ये और एक ये, ऐसे करके टोटल चार डिजिट मिलेंगे आपको। ठीक है, ये चीज़ होती है कि यहाँ पे अगर आपने गलती कर दी ना, बच्चे को ये लगता है कि टू फोर यहाँ पे लिया तो दोनों हमने यूज़ कर लिया, दोनों नहीं, एक नंबर में कोई एक ही यूज़ हुआ होगा, तो हम तो पॉसिबिलिटीज़ काउंट कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कोई एक डिजिट यूज़ होगा और एक बचेगा जो इसमें हम ला सकते हैं, तो बाकी के नंबर यहाँ पे मतलब digits to be permuted, digits to be permuted, तो वो हो जाएंगे हमारे पास, सॉरी तीन डिजिट बाकी है, तो इसका परम्यूटेशन क्या हो जाएगा, इसका परम्यूटेशन हो जाएगा फोर पी थ्री। ये जो लिखा है ना मैंने वो थोड़ा लेंथी लग रहा होगा आपको, बट यही तरीका है, इसको ऐसे ही लिखना है, वरना तो ये आंसर्स अलग अलग करके सीधा आ सकता है। Four factorial upon one factorial, तो ये आंसर है फोर फैक्टोरियल। अब आपको क्या करना है, सिंपल समझो कि हमारा total permutation, total number of even numbers ऐसा लिख दो, total number of even numbers is equal to, आगे टू था और ये फोर फैक्टोरियल है, टू मल्टीप्लाई फोर फैक्टोरियल इस मेरे हिसाब से ट्वेंटी फोर है, तो ये हो जाएगा फोर्टी एट। तो ये total number of even numbers कितने बनेंगे, फोर्टी एट। टोटल परम्यूटेशन, चार डिजिट के टोटल परम्यूटेशन कितने हुए थे, वन ट्वेंटी। देखो ये वन ट्वेंटी। अब इसमें से ऑड नंबर पूछे तो वन ट्वेंटी में से फोर्टी एट निकाल दो तो उतने ऑड नंबर्स बन जाएंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से हमें क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व करने हैं। question number five देखो, from a committee of eight person in how many ways can we choose a chairman and a vice chairman assuming one person can hold only one position. तो देखो टोटल नंबर ऑफ वो कितने हैं, मतलब क्या बोल सकते हैं, आठ लोग हैं तो आठ के आठ total number of person, total number of person is equal to eight. आपको दो लोग उसमें से चूज़ कर, मतलब देखने हैं कि जिससे आप क्या करो, जिसे एक को आप चेयरमैन बना पाओ और दूसरे को क्या बना पाओगे, वाइस चेयरमैन। तो number of positions to be filled, filled that is equal to कितनी पोजीशन हमें फिल करनी है इसमें से दो, तो टोटल नंबर ऑफ परम्यूटेशन क्या हो जाएगा, number of permutation eight P two, उसके हिसाब से ये बनेगा eight factorial upon eight minus two factorial is equal to ये eight factorial upon six factorial, मतलब कि eight multiply seven multiply six factorial upon six factorial, दोनों कैंसिल, एट सेवन सा फिफ्टी सिक्स। ऐसे अलग अलग रास्ते हैं कि जिससे आप चेयरमैन और वाइस चेयरमैन जो है वो सिलेक्ट कर पाओगे, राइट। ये question no five तक मैंने किया है, आपको question no six जो है वो मैं होमवर्क में दे रहा हूँ। question no six जो है that is for your homework. आप इसको अच्छे तरह से देखो, अगर हो रहा है तो ठीक है, न अदरवाइज़ हम नेक्स्ट लेक्चर में इसको देख लेंगे, राइट। अभी यहाँ तक रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आके देखेंगे। आज का होमवर्क है question no one से लेकर के सिक्स तक का, ठीक है। चलो, thank you.
तो गाइज थैंक यू.